सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। हमेशा की तरह इस वर्कशीट में भी आंसर लिख के बताए गए हैं, इसलिए इसे एंड तक देखें। Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज फिर एक वर्कशीट लेकर आया हूं और ये वर्कशीट मैथ्स विषय की है। वर्कशीट नंबर 45 जो कि class6to8 के स्टूडेंट्स के लिए है। इसमें हम खेल-खेल में गणित को सीखेंगे और आपको एक ऐसा टॉपिक आ जाएगा जो शायद समझने में हो सकता है क्लास में समझने में मुश्किल आती हो, लेकिन यहाँ पर हम उसको खेल-खेल में सीखेंगे। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं मेरे साथ। प्रणव एक समझदार लड़का है, जैसे आप सब समझदार हो। उसने लॉकडाउन के दिनों में भी अपनी दिनचर्या को सुव्यवस्थित रखा हुआ है, यानी उसने अपनी दिनचर्या वैसी रखी हुई है जैसे वो पहले अपना समय बिताता था। उसके पापा एक दर्जी हैं और उसकी मम्मी एक गृहिणी है, यानी घर में रहती हैं। वह अपने माता-पिता के काम में हाथ बटाने के साथ-साथ अपने सभी कामों को निश्चित समय देता है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी ऐसा ही करते होंगे कि अपने सब काम के लिए आपने टाइम बांट रखा है। उसकी दिनचर्या नीचे दी गई तालिका में दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर एक तालिका दे, दे रखी है और उसमें वो कौन से काम कितनी देर के लिए करता है उसके बारे में लिखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं इस तालिका को। इस तालिका में दो रोज़ यानी दो पंक्तियां दे रखी हैं। एक में उसके कार्य लिखे हुए हैं और दूसरी पंक्ति में वो कितनी देर के लिए वो काम करता है उसके समय के घंटे लिखे गए हैं। तो सबसे पहला है सोना, यानी वो कितनी देर सोता है, 9 घंटे। फिर है माता-पिता की मदद करना, वो कितनी देर करता है, 4 घंटे। फिर टीवी देखना, टीवी देखने में वो 2 घंटे का समय देता है। फिर खेलता भी है, क्योंकि खेलना भी तो बहुत ज़रूरी है। खेलता कितनी देर के लिए है, 3 घंटे के लिए। और उसके बाद फिर वो पढ़ता है, कितनी देर पढ़ता है, 4 घंटे। तो कम से कम आप भी 4 घंटे ज़रूर पढ़ा करो। उसके बाद है नित्य कार्य, यानी जो घर के काम है, जो मम्मी अगर कहीं भेजती है या जो भी डेली शेड्यूल है उसका, उसमें वो 2 घंटे लगाता है। तो अगर हम इनको काउंट करें तो दिन के पूरे हो गए 24 घंटे। उसने अपने दिन को कुछ इस तरीके से बांट रखा है। तो चलिए अब चलते हैं अपने टॉपिक पर। आज का टॉपिक है भिन्न। भिन्न का मतलब है वो संख्याएं जिन्हें हम बटे में दिखाते हैं, जैसे 1/2 या 3/6 या 4/5, कुछ इस तरीके से। अब हम उसकी दिनचर्या को भी भिन्न के रूप में दिखाएंगे और आपको ये बहुत अच्छी तरह से समझ भी आएगा।
यहाँ एक और तालिका दी गई है जिसमें इस भिन्न को बहुत अच्छी तरीके से समझा जा सकता है और हम करके भी देखेंगे, ये बहुत ही आसान है। जैसे इसमें चार कॉलम्स बना रखे हैं। पहले में लिखा है उसके कार्य, प्रणव के कार्य, फिर वो हर कार्य में कितना समय व्यतीत करता है, फिर उसकी भिन्न बनाएंगे और फिर सरलतम भिन्न बनाएंगे। ये भिन्न और सरलतम भिन्न कैसे बनाते हैं, यही तो अब हमें सीखना है। तो यहाँ पर एक उदाहरण दे रखा है। जैसे कार्य में लिखा है सबसे पहले प्रणव एक दिन में कितने घंटे सोता है, तो समय वाले कॉलम में लिखा है नौ घंटे, क्योंकि ऊपर वाली तालिका में तो यही लिखा हुआ है ना। देखो अब भिन्न कैसे बनाएंगे। दिन में होते हैं चौबीस घंटे और चौबीस घंटे में वो नौ घंटे सोता है, तो भिन्न बन गई नौ बटे चौबीस। जैसे तुम्हें तुम्हारे पेपर में मार्क्स भी तो मिलते हैं कि कुल मार्क्स कितने होते हैं, जैसे तुम्हारे कुल मार्क्स हैं दस और दस में से तुम्हारे आए पाँच, तो भिन्न बनेगी पाँच बटा दस। ऐसे ही इस कार्य को भी भिन्न के रूप में हम इसी प्रकार लिखेंगे और फिर उसके बाद सरलतम भिन्न बनाएंगे। ये सरलतम भिन्न क्या है, क्योंकि यहाँ तो बना नौ बटे चौबीस, तो नौ बटे चौबीस को छोटी से छोटी भिन्न बनाने की कोशिश करते हैं। ये हम कैसे करते हैं, फिर हम देखते हैं कि ये जो दोनों संख्याएं हैं कौन सी ऐसी संख्या है जिससे ये दोनों भाग हो जाते हैं, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। तो अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो ये जो दोनों संख्याएं हैं वो तीन के पहाड़े में आती हैं। जैसे तीन तिया नौ और तीन अट्ठे चौबीस, तो भिन्न बनी तीन बटा आठ। यानी जो ऊपर से जितने नंबर पर आया उसको ऊपर, जो नीचे जिससे भाग हुआ वो नंबर नीचे, तो भिन्न बन गई तीन बटा आठ। ऐसे ही अब हम अगली भिन्न भी बनाने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट है प्रणव एक दिन में कितने घंटे पढ़ता है। तो जब हम ऊपर वाली तालिका में देखेंगे तो हम पाएंगे कि यहाँ पर वो चार घंटे पढ़ता है, तो चार आ जाएगा समय वाले कॉलम में। फिर पूरे दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस, तो भिन्न बन गई चार बटे चौबीस। फिर इसको हम सरलतम भिन्न में बनाएंगे। तो सोचो ये दोनों संख्याएं कौन से पहाड़े में आती हैं, चार के पहाड़े में। चार एकम चार और चार छिक्का चौबीस, तो सरलतम भिन्न बन गई एक बटा छः। सरलतम भिन्न का मतलब है छोटी से छोटी संख्या के रूप में भिन्न को बनाना। इसी तरह हम अगला भी करते जाएंगे कि प्रणव एक दिन में कितने घंटे खेलता है, तो वो ऊपर तालिका में देखो तीन घंटे खेलता है। भिन्न बन गई तीन बटा चौबीस। ये चौबीस क्यों आ रहा है, क्योंकि एक दिन में चौबीस ही घंटे होते हैं। फिर जब हम इसकी सरलतम भिन्न बनाएंगे तो ये देखेंगे कि ये भी, ये तो दोनों संख्याएं तीन के पहाड़े में आती हैं, तो तीन एकम तीन और तीन अट्ठे चौबीस, भिन्न बन गई एक बटा आठ।
इसके बाद है कि प्रणव एक दिन में कितने घंटे टीवी देखता है, तो कितने घंटे टीवी देखता है? दो घंटे, और दिन में कुल घंटे हैं चौबीस, तो भिन्न बन गई दो बटा चौबीस। और इसको सरलतम भिन्न में जब हम चेंज करेंगे तो ये दोनों ही संख्याएँ दो से भाग हो सकती हैं, तो दो एकम दो और बारह दूनी चौबीस। समझ आई बात? तो भिन्न बन गई एक बटा बारह। और फिर लास्ट में आते हैं कि प्रणव एक दिन में कितने घंटे माता पिता की मदद करता है, तो इसका उत्तर भी ऊपर देखेंगे तो चार घंटे हैं। तो जो हमने पहला आ, किया था कि चार घंटे पढ़ता है, बिल्कुल उसी हिसाब से समय वाले कॉलम में आएगा चार, भिन्न बनेगी चार बटा चौबीस और सरलतम भिन्न बनेगी एक बटा छः। चलो अब एक मज़ेदार एक्टिविटी करते हैं। इसी भिन्न को हम रंगों से दिखाने की कोशिश करते हैं ताकि तुम्हें और अच्छे से समझ में आए। तो प्रणव की दिनचर्या से प्राप्त भिन्न को ऊपर दी गई तालिका में संबंधित रंगों का प्रयोग करके दी गई आकृति को छायांकित कीजिए, मतलब रंग भरिए, जैसे उदाहरण में आकृति को छायांकित किया गया है। एक उदाहरण आपको दे रखा है कि इसमें बॉक्स बने हुए हैं चौबीस यानी चौबीस घंटे, और वो कितनी देर वो कोई काम करता है उतने बॉक्सेस को आपने कलर करना है। जैसे एक उदाहरण दे रखा है कि वो सोता है नौ घंटे, तो इस चौबीस बॉक्स में आप देख रहे हैं कि नौ बॉक्सेस को उन्होंने रेड कलर से कलर कर दिया है, तो भिन्न बन गई नौ जो रंगी हुई है, और पूरे कॉलम पूरे डब्बे या बॉक्स कितने हो गए चौबीस, तो नौ बटे चौबीस को हम इस तरीके से भी दिखा सकते हैं। अब आपको करना क्या है कि जो उसके जितने भी काम हैं उनकी भिन्न बना के इसी तरह उतने उतने बॉक्सेस को आपने उसी कलर से कलर करना है जो कि सबसे पहली तालिका में जिस कलर में वो नंबर लिखा हुआ है। जैसे दूसरा काम है माता पिता की मदद करना, तो ब्लू कलर से है, तो बॉक्स भी आपको ब्लू कलर से ही भरने हैं। तो है ना ये मज़ेदार एक्टिविटी, कर सकते हो मेरे साथ? निकालो कॉपी पेंसिल और फटाफट मेरे साथ करो। वो दूसरी एक्टिविटी करता है माता पिता की मदद करना, यानी चार घंटे, तो चार ब्लू बॉक्स भरेंगे और बॉक्स तो कुल चौबीस ही हैं, तो भिन्न बन गई चार बटा चौबीस, उसको हम रंगों से इस तरीके से दिखा सकते हैं। फिर अगला काम है टीवी देखना, जो कि पर्पल कलर से लिखा हुआ है, तो आपको भी कितने घंटे टीवी देखता है वो दो घंटे देखता है, तो दो बॉक्सेस को पर्पल कलर यानी जामनी रंग से रंगना है और कुल बॉक्स चौबीस हैं तो दो बटा चौबीस। फिर तीसरा है खेलना, और खेलना लाल रंग से लिखा हुआ है, तो भिन्न बनी थी तीन बटा चौबीस, तो आपने कोई से भी तीन बॉक्स लगातार तीन बॉक्स को आपने रंगना है लाल रंग से, तो भिन्न बन गई तीन बटा चौबीस, ऐसे भी लिख सकते हैं। उसके बाद कितने घंटे पढ़ता है, चार घंटे पढ़ता है, ग्रीन कलर से लिखा हुआ है, तो आपने तालिका में चार बॉक्सेस को ग्रीन कलर करना है और कुल बॉक्स चौबीस हैं, तो भिन्न बन गई चार बटा चौबीस। और आखिरी में नित्य कार्य के लिए मैरून रंग से दो घंटे बना हुआ है, तो दो बॉक्सेस को आपने मैरून कलर करना है, तो भिन्न बन गई दो बटा चौबीस, उसको इस तरीके से भी हम दिखा सकते हैं।
तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। देखा आपने किस तरह खेल खेल में मैथ्स का एक टॉपिक सीख लिया। तो मेरे इस तरह समझाने से अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मेरे साथ इसी तरह खेल खेल में वर्कशीट को समझते जाइए और मन लगाकर, ध्यान लगाकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।